प्रांगणवर ब्राजमान चित्रेवी जिकडी के सौकी जुरुता बैठी हुए हैं आवाज को सुनती हुई इस प्रत्विका स्रिंगार्ब गंगा जमना के जैसी पवित्र मेरी माताई बहना हैं और इस मंच पर जित्रेवी मंचा सीन बैठे हुए हैं कमेटी के मेंबर्स बैठे हुए हैं आप सभी के सीचर्णों में नमन करते हुए राम राम सब सुर्टों जैसा कि आप सभी को विद्धत हैं सभी गाने वाले अपनी अपनी सभीता का पर्चे बड़े अच्छे तौर तरीके से दे रहें और आपके बीच में बारी बारी से कलाकर आएंगे और आप सभी को दहर से सुनिएगा चार लाइन में कभी जवाब दे रहा भाया मानुजी सभी दूसरा राउंड है और जत्तिय दिन है इसले निवेतन सभी से बहुत कहराई से सुनिएगा कि कागा सब तन खायो कागा सब तन खायो और चुन चुन खायो मास और दोने ना मत खायो दोने ना मत खायो जिन पिया मिलन की आप लोगों ने हमें जिकडी गाने के लिए बुलाया है इसलिए निवेतन सभी से आप लोगों ने कल से साकी सुनी भवाली सुनी लेकन आपको 20 मिन्ट में केबल आपको जिकडी सुनाऊंगा ज्यान को लगाईएगा उसी जगह जहांसे हमारे संभानिये बड़े भाई तेसिंग जी कथा को छोड़ कर गई थे यानि कि वह राजा मतंसेन एक एक नकड़ी खिंटी करके अपनी चिता बना रहा है यहां से कहानी बोड ले रही है भया मानू जी जब देखा दाल मार मार कर रो रहा है उसी बनी के बास्ते मा पार्वती बाबा भोले ना अपना ब्रह्मन करती हुँ जा रहे है लेकिन जब देखा कर रोने की जाने ची का सुनी तो ठमे गई सेलक कुमारिया है और ज्यान उमा को कहें जाहू का उठे बड़ भारी है हाथ जोड़ कहें पारवती हाथ जोड़ कहें पारवती नकर रुक जहां टमरू बारे और जहां रधन के काम काई भूले ना मुझे ऐसा मालूम पढ़ रहा है ऐसा सबब हो रहा है कोई दुख्या इस बनी के अंदर रो रहा है लेकिन माप पारवती और भूले नाथ को मारू जी क्या जब आप दे रही है सुरिए का कैसे लिए यह जब रोबे मारे के दाण गिरोया पे और पाण अरे त्रपरारी और मोई तो ऐसी लगी रही है पारवती जबाब दे रही है बोले नाथ इसे चलके देखा जाए लेकिन भाया जी आप जैसे बुद्ध जीवियों ने जबाब दिया है के हसे बोले रग बंशिक कुमारा और बिदी की लिखी को मेतन हारा समय से पहले भाग से जादा कभी भी इस रोता किसी को कुछ नहीं मिलता है लेकिन भाप पारवती जबाब दे रही है जब इतना सुना भया मारू जी नक करके देखो और इसे बीच बीच भी सुनागा परसकार सभी सुनताओं की तरब से बहिया मारू जी चार लाइन र्याद आई मुझे जेबर यूपी में रहता है कि सचन नाम का छोरा आप लोगों ने टेली बीजन पर भी देखा होगा अख्वारों के अंदर भी बढ़ा होगा लेकिन वह सचन जो सीमा को लेकर आया था था कहां कहां जेबर यूपी में रहता है एक सचन नाम का छोरा पबजी खेले बुना लाई बुल बुल खेले अनोखा के आई सीमा है दर पाकिस्तान सीमा है दर पाकिस्तान रंग से घोरा घोरा सीमा है दर पाकिस्तानी रंग से घोरा घोरा प्रेम जाल में भती मोरिनी हिंदुस्तानी जेवरा रंग से घर पाकिस्तानी बुल से दातनी जातानी जाताश रंग से रंग संटतानी जाताश झाल झाल मा पारवती और जवाब दे रही है लेकिन जब इन बातों को बाबा भोले ना ते ने सुना बाबा भोले ना ते जवाब दे रही है भोला कह सुने पारवती भोला कह सुने पारवती अगर नहीं तेरी गुणिया में अरे कितने मरते कितने जीते रो जाना इस तू तो सबकी करे से फारिस नहीं ग्यान विधी को तोकू और गौरा आपति रुप जाएगी मुखू चलिए यह संसार सागर है कोई जनम लेता है कोई मरता है हमें क्या मतलब लेकिन मापारवती और इसी बीच श्रीमान प्रता भगत जी ग्राम मववा से एक सट्रुपा का पुर्षकार देते ही बारवा धनबाद रोता जब बाबा भूले नात की बातों को सुना लेकिन बीरो सिंगी पंचा समथी सदस एक केमर का से बादेते हैं बारवा धनबाद आज मापारवती ने जबाब दिया है भूले नात आप इस दुख्या से मिलोगी नहीं है कोई वाक नहीं है यह आपका रास्ता है और यह मेरा रास्ता है लेकिन इस दुख्या से मैं जरूर मापारवती और भूले नात को मनू कि आज अब आप तेरी भीया जी सुनिये का अरे कि पारवती के तुम्हें यही रहाओ कि पारवती के तुम्हें यही रहाओ और मीतों यादे मिलिवे जाओंगी जब तक यापे कस्टा पड़े घवने नहीं नोति की तुम्हें जिकडी समझे में नहीं आए जिकडी समझे में नहीं आए तो हाथ उठा देना और आ रही है तो चिपचा बैठी रहे हो सुनिएगा तिरिया हत पे अलेगा यह तिरिया वो पता है ना बालक हत और तिरिया हत सुनिए सुनिए तिरिया हत पे अलेगा यह तिरिया नुहू सोचत अबरू बालो ए नुहू सोचत अबरू बालो ए तेरे मन किसी में करेतंगों कहता दखति नुबरकेता ना रहे गोरा अगर तुम नहीं मानती हो तो चलिये इसे दुखिया से मिलते हैं जब बाबा भोले नात की बातों को सना बाबा पारवती ने जवाब दे रही है मन में खुसभई पारवती मन में खुसभई पारवती लियो भोला शंग लगाई है और वहीं पहुंच गई जा मदन सेने ने अपनी चिता बढ़ाई है भोला कह तु को है दुखिया बेदा बता दे शारा और मतन से जबाब दे रहा है इसे जिंदी करा दो ना जब बाबा भूल ना तिरे इन बातों को सुना कहो तो जिकडिये सुनाओं नहीं गानों सुनाओं आगे चलने तुम अच्छी बाद जब इन बातों को सुना बेटा ये तेरी नानी है इसका नाम चंद्रप्रबाहा है लेकिन तुझे माल में तेरी रानी मर क्यों गई है सुन मेरी बाब बाबा भूले ना और मतल से इनको जबाब दे रहे हैं मालू जी कैसे सुनिएगा मदना सैनते भोले बाबा और बोले रहे बानी और बीसा साल की और बीसा साल की उमारे भोग तेरी माले गई है रानी कि बेता तेरी रानी के उम्र तेरी रानी क्या आयू तेरी रानी क्या बदी बीस मर सथी बीस साल धी अब दी पूरी हो गई और ये मर गई लेकिन तुझे बता है तेरी उम्र कितनी है सुन मेरी बाप, बापा भोले ना, आज मतन सेंड की उम्र बता रहें चाजा जी उमर तेरी पेटा सतर की उमर तेरी पेटा सतर की तीसा लहीं तेन भोगे लिख जाय मानों पतर की समय सीमा आने वाली है भईय मानू बेटा, तेरी उम्र सतर बर्स है जिसमें से तुने तीस भोग लिए उमरे चाली सा बचे तेरे अब सुर मेरी बाप, अगर तु अपनी राहनी को जीवित करना चाहता है तो मेरी बाप सुन उमरे चाली सा बचे तेरे बीस न को कर देदान बचन तू सत्ते माने मेरे तेरी उम्र चाली स बर्स है बची है बीस साल अपनी राहनी को देदे बीस साल तेरे बास बचनगे दोनों की बराबर आयू हो जाएगी दोनों एक साथ मरोगे अगर तेरी राहनी तेरे साथ में कोई दोका दड़ा करती है उस दिन अपनी उम्र बाबर से ले ले न आज जब इतना सुना बह्या जी बराबर आयू है जाएगी बराबर आयू है जाएगी बीस सान को कर देदान करानी तेरी जिन्दी है जाएगी हरी को दियो सहारो है हरी को दियो सहारो है जिना अली गरमी ये कोणा क्या वो हमारो है बराबर आयू है